जय हिंद। Abhyas online class की इस नए वीडियो में मैं कृष्णा आप सभी का स्वागत करता हूं। आज के इस वीडियो सेक्शन में दोस्तों हम जानने वाले हैं बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक। इसके बारे में तो आपको ज़रूर पता होगा, लेकिन हमको इसको फिर से प्रिपरेशन करना होगा क्योंकि छत्तीसगढ़ व्यापम, छत्तीसगढ़ पीएससी और सीजी पुलिस के साथ साथ अन्य जो computer operator, data entry operator और भी बहुत सारे वैकेंसीज जो आने वाली है, उन सभी में दोस्तों छत्तीसगढ़ के नए जिलों से संबंधित प्रश्न पूछा जा सकता है। तो उन्हीं सभी चार जो जिले नए बने हैं उन्हीं से संबंधित हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं, जिसमें बना है दोस्तों मनेंद्रगढ़, शक्ति, सारंगढ़, बिलाई और बिलाईगढ़ और मोहला मानपुर। तो इन सब के बारे में एक एक करके चलिए जानकारी एकत्रित करते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं, बिल्कुल रटना नहीं है और अच्छे से समझना है। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों छत्तीसगढ़ में अब चार नए ज़िले बन चुके हैं, इसकी घोषणा की जा चुकी है, लेकिन अभी तक अब आधिकारिक तौर पर जो इसका जो है दोस्तों प्रकाशन नहीं हुआ है। अब अगर पूछा जाए तो आपको क्या बताना होगा, जिलों की संख्या कितनी हो गई है दोस्तों, बत्तीस हो चुकी है। किसको किसको मिला करके, तो नए जिला कौन कौन सा है दोस्तों, मनेंद्रगढ़, शक्ति, मोहला मानपुर चौकी और जो है दोस्तों सारंगढ़ बिलाई। ठीक है, तो चलिए एक एक करके सभी को बात कर लेते हैं दोस्तों। तो चलिए देखते हैं, सबसे पहले हमारे पास है दोस्तों महेंद्रगढ़। चूँकि दोस्तों महेंद्रगढ़ जो है इसका मातृत्व जो जिला है वो है कोरिया। प्रश्न आपसे पूछा जाएगा मनेंद्रगढ़ का जो मातृत्व जिला कौन सा है, तो वह है कोरिया जिला है। ठीक है, जिसकी जो घोषणा है पंद्रह अगस्त 2021 को छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के द्वारा जो है घोषित किया गया है। जो एन एच फोर्टी थ्री यहाँ से होकर के गुजरती है, आपको पता होगा अगर आपने नेशनल हाईवे का जो रूटीन है पढ़ा होगा तो। ठीक है, बिल्कुल ज़रूरी है आपको पढ़ना है। और यहाँ पास जो है दोस्तों कोरिया का जो है अमृत धारा जलप्रपात पहले कोरिया में आता था, अब वो पूरी तरीके से अब किस में आ गया, मनेंद्रगढ़ में आ चुका है। और यह दोस्तों हसदेव नदी, वो भी क्या है बहुत इंपॉर्टेंट है। हसदेव नदी कहाँ पास स्थित हो जाएगा आप जो है आ, मनेंद्रगढ़। और साथ ही साथ यहाँ प्रमुख जो खनिज है वो कोयला है, चूना पत्थर है, इंपॉर्टेंट है। सर्वाधिक मात्रा में दोस्तों यहाँ कोयला को जो है निकलता है। और चूना पत्थर की बात करें दोस्तों सबसे ज़्यादा तो वो कहाँ निकलता है, बलौदा बाजार में निकलता है। यहाँ पास हल्की सी मात्रा जो है इसमें लाइमस्टोन की जो है पाई जाती है। ठीक है, तो यहाँ पास लेकिन यहाँ जो है सबसे ज़्यादा अगर कच्चा चीज़ पदार्थ है वो चूना पत्थर किसके लिए है, सीमेंट उद्योग के लिए। और तो सर्वाधिक सीमेंट उद्योग कहाँ होगा, बलौदा बाजार में। ठीक है, तो इसको याद आ गया तो मैं आपको बता दिया। ठीक है, अगर इसमें बता दें चट्टानों की तो यहाँ पास क्या होता है, एक प्रकार का गोंडवाना चट्टान जो है इसमें पाया जाता है। ठीक है, तो इस तरीके से क्या हो जाएगा दोस्तों मनेंद्रगढ़ की ये जो है जानकारी है, आप याद रखिए। कोरिया से अलग होकर के क्या बना है, मनेंद्रगढ़ बना है। तो इसके बारे में आप देखिए मनेंद्रगढ़ में कौन कौन सी तहसीलें आएंगी मैं आगे वीडियो में बताने वाला हूँ। चलिए अब देख लेते हैं दूसरा जो है दोस्तों शक्ति। शक्ति जो है दोस्तों इसका मातृत्व जिला कौन सा है, जांजगीर चांपा है। आप इसको याद रखिए। इसकी घोषणा भी पंद्रह अगस्त दो हज़ार इक्कीस को किया गया है। और यह दोस्तों ये जो चौदह रियासतें थी ना पहले, उनमें से सबसे छोटा रियासत है, ठीक है। जिसका जो राजा था वो कौन था? गोंड था, ठीक है। गोंड राजा इनमें शासन करते हुए थे, सबसे छोटी रियासत थी, आपको याद रखना इसमें। और बोरई नदी यहाँ से होकर के गुजरती है। और पर्यटन स्थल की बात करें तो पनारी जलप्रपात है, नागरदा जलप्रपात है, दमऊ दहरा जो जलप्रपात है यहाँ पर ही पास ही स्थित हुआ है। उसी के बाद दोस्तों तुर्री धाम जो है पौराणिक जो शिव मंदिर है यहीं पास जो है स्थित है, ठीक है। अब देखिए चलिए बात कर लेते हैं सारंगढ़ बिलाईगढ़, ठीक है। तो सारंगढ़ बिलाईगढ़ जो है ये जो है दो जिलों का जो है मिल करके बना है। तो इसका मातृत्व जिला कौन कौन सा है? दो जिला है, पहला है रायगढ़ और दूसरा क्या है दोस्तों बलौदा बाजार। तो बलौदा बाजार से दोस्तों सारंगढ़ और जो है बिलाईगढ़ जो है रायगढ़ से मिल करके एक नया जिले का निर्माण किया गया है। इसकी घोषणा जो है 15 अगस्त 2021 को किया गया है। जहाँ से नेशनल हाईवे थर्टी वन थर्टी बी जो है होकर के गुजरता है। यहाँ जो है सर्वाधिक रूप से बांस की जो है पाया जाता है, इसलिए इसे क्या कहा जाता है, सारंगढ़ के नाम से ही सब पड़ा है, जिसका अर्थ होता है बांस का किला, ठीक है। अब देखिए सन 1948 में सारंगढ़ का जो है भारतीय संघ में विनिमय जो है उसमें हुआ था और इसके जो अंतिम शासक हैं वो राजा नरेंद्र सिंह थे। और ये जो है पूरी तरीके से जब सरदार वल्लभ भाई पटेल के द्वारा जो विलय किया गया भारत में सभी रियासतों का, तो उनमें के द्वारा राजा नरेंद्र सिंह के द्वारा जो है विलय हुआ था। पर्यटन क्षेत्र की बात करें तो कौशल्याई माता है, चंद्रपुर की चंद्रहासिनी माता मंदिर इसी के अंतर्गत आएगा। गोमर्डा जो अभ्यारण्य है सारंगढ़ में स्थित है। यहाँ के प्रमुख जो अगर जानवर की बात करें तो वो है वन भैंसा, ठीक है, जो बहुत जो छत्तीसगढ़ का क्या है दोस्तों प्रमुख राष्ट्र राजकीय पशु है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों मोहला मानपुर। तो मोहला मानपुर का देखिए जिस तरीके से मैं बता दूं, जैसे सारंगढ़ बिलाईगढ़ इसका मातृत्व जिला दो है ना, उसी तरीके से जो कवर्धा जिला है उसका भी मातृत्व जिला कितना था पहले, दो था। तो मतलब जो कवर्धा जिला का जो निर्माण हुआ है वो कुछ हिस्सा राजनांदगांव से लिया गया था और कुछ हिस्सा जो है दोस्तों बिलासपुर से लिया गया था। तो इस तरीके से इसका मातृत्व जिला क्या हो जाएगा आपका, राजनांदगांव हो जाएगा और बिलासपुर हो जाएगा, ठीक है। अब बात कर लेते हैं मोहला मानपुर चौकी का। तो ये जो है पूरी तरीके से राजनांदगांव का जो अंतिम हिस्सा है, तो यहाँ से मिल करके दोस्तों ये एक नए जिले का निर्माण होगा जिसको मोहला मानपुर चौकी रखा जाने की घोषणा की गई है। इसकी भी घोषणा 15 अगस्त 2021 को घोषित किया गया है, जो कि यहाँ से कुरूद जो जगह है, कहाँ है कुरूद, धमतरी का तहसील। तो यहाँ पास तो दोस्तों आपको पता होगा रायपुर से आता है, अभनपुर होते हुए कुरूद आता है, कुरूद से कहाँ आता है धमतरी, धमतरी से क्या हो जाएगा आपको कटते हुए बालोद, बालोद से कटते हुए दोस्तों कहाँ जाता है ये मोहला मानपुर, सॉरी मानपुर तक जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से जो रूट है कहाँ से कुरूद से लेकर के, तो ये कुरूद वाला दोस्तों national highway nine nine hundred thirty है, ठीक है। दंडकारण्य का जो प्रदेश है यहीं पास भाग पाया जाता है और पूर्णतः जो है दोस्तों ये नक्सल प्रभावित है, क्योंकि अगर मैं बता दूं छत्तीसगढ़ का जो पहला शहीद एसपी जो है वो विनोद चौबे कहीं ना कहीं दोस्तों मदनवाड़ा से रिलेटेड हैं और मदनवाड़ा जो है मानपुर ब्लॉक के अंतर्गत ही आता है, इसी क्षेत्र में ही आता है, ठीक है। तो आप इसको याद रख लीजिए, यहाँ से प्रश्न पूछा जाता है। अब देख लेते हैं दोस्तों कि नए जिलों में कौन कौन से ब्लॉक आने वाले हैं। पूरी तरीके से संभावित है क्योंकि जो है दोस्तों अभी तक ये इसमें राजपत्रित नहीं हुआ है, इनका एरिया जल्दी से डिसाइड किया जाएगा, उसके बाद ही जो है प्रकाशित किया जाएगा। लेकिन अभी पेपर में अगर पूछा जाए तो वर्तमान में नए जिलों के साथ जो है कुल जिलों की संख्या पूछेगा तो बत्तीस बताना है, और अन्यथा जो है राजपत्रित में नहीं हुआ है, सिर्फ घोषणा हुआ है, तो आप क्या बताओगे अट्ठाईस, ठीक है। तो चलिए अब बता लेते हैं नए ज़िले में दोस्तों शक्ति, शक्ति में कौन कौन सा जो ब्लॉक है वो आने वाला है, तो वो शक्ति आएगा, डबरा आएगा, बमनीडीह आएगा और माल खरौद आएगा और जय जयपुर आएगा। उसी तरीके से सारंगढ़ की बात करें तो सारंगढ़ में ये आएगा और बरमकेला जो सरिया है वो आएगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों तो दोस्तों इसमें जो मनेंद्रगढ़ है और चिरमिरी है, भरतपुर, यहाँ से अगर मैं बात करूँ तो मनेंद्रगढ़, जनकपुर, भरतपुर, चिरमिरी आएगा। और अगर मोहला मानपुर चौकी की बात करूँ तो इसमें आएगा दोस्तों मोहला मानपुर, अम्बागढ़ चौकी। और कहीं ना कहीं एक और जो तहसील था दोस्तों वो है छुरिया, तो छुरिया को दोस्तों पूरी तरीके से वहाँ से हटा दिया गया है और मोहला मानपुर चौकी को ही हिस्से में रखा गया है। तो इस तरीके से दोस्तों आने वाला जो ब्लॉक्स हैं मैंने पूरी तरीके से आपको बता दिया है। और साथ ही साथ नया अपडेट मैं बता दूँ तो जिसमें दोस्तों हाल ही में छत्तीसगढ़ शासन में कोरिया जो जिला मैंने बताया, जहाँ से अलग होकर के जो है दोस्तों सारा आपका जो ऊपर का जो बना है हिस्सा, ठीक है, तो उसमें दोस्तों पूरी तरीके से जो पटना तहसील है उसको आठवीं तहसील के रूप में घोषित कर दिया गया है। किसका, जिले का आठवां तहसील होगा। और साथ ही साथ अब जो है कुल एक सौ सतहत्तर तहसीलें होंगे। तो अट्ठाईस जुलाई को जो है दोस्तों नई तहसील को जो है पूरी तरीके से राजपत्र में प्रकाशन हो चुका है। तो अट्ठाईस जुलाई इसके लिए क्या हो जाएगा, इंपॉर्टेंट हो जाएगा। तो नए सबसे तहसील में देखें तो पटना होगा, जो कि कोरिया जिले का आठवां नंबर का तहसील है, ठीक है। तो ये थी दोस्तों जानकारी, और एक एक करके चलिए सभी जानकारियों को देख लेते हैं और इसमें इसके सभी जिले जो है कब कब अस्तित्व में आया था। तो दोस्तों छत्तीसगढ़ में ज़िलों का गठन जो है हम देख लेते हैं। अभी वर्तमान में अगर मैं बता दूं तो वर्तमान में कुल जो है ज़िलों की संख्या 28 है और कुल संभाग की संख्या 5 है और नए घोषित ज़िले 4 हैं, जिसमें मनेंद्रगढ़, सक्ती, सारंगढ़, मोहला, मानपुर है। और सबसे बड़ा संभाग की बात करें तो सात ज़िलों के साथ बस्तर है और सबसे छोटा बात करें तो दुर्ग संभाग जो कि पाँच ज़िलों के साथ क्षेत्रफल में सबसे छोटा है। छत्तीसगढ़ के कुल तहसीलों की संख्या एक सौ सतहत्तर है और पंद्रह अगस्त दो हज़ार इक्कीस को अठारह नए तहसीलों की घोषणा की गई है। अब कुल जो है विकास खंडों की संख्या जो है एक सौ छियालीस है। तो चलिए बात कर लेते हैं अब जो जिलों का निर्माण हुआ है किस तरीके से हुआ है। तो सबसे पहले अगर आपको पता होगा स्टार्टिंग में तीन जिले ही बने हुए थे, ठीक है। उसके बाद जो है उन्नीस सौ छप्पन में जो है कुल छः जिले आपको देखने को मिले होंगे, जिसमें आपको सरगुजा, रायगढ़, बिलासपुर, दुर्ग, रायपुर और बस्तर जो है अस्तित्व में आया था। जिसमें दोस्तों अगर मैं बात करूँ दुर्ग जिला जो है उन्नीस सौ छः में सामने जो है आया हुआ था, जो रायपुर से अलग होकर के बना हुआ था, ठीक है। उसके बाद दोस्तों उन्नीस में सिर्फ एक ही नया जिला हमको देखने को मिलता है, वो है राजनांदगांव जिला, जो दुर्ग से अलग होकर के बनता है। इस तरीके से अब छः से कितने हो गए दोस्तों, सात जो है नए जिले हो चुके थे। अब बात कर लेते हैं आगे, क्योंकि सात नए जिलों के पश्चात उन्नीस सौ अंठानवे में पूरी तरीके से सोलह नए जिले अस्तित्व में आ चुके थे, जिसमें है दोस्तों नया में कोरिया आया, कोरबा आया, जसपुर आया, जांजगीर चांपा आया, कवर्धा आया, महासमुंद, धमतरी, कांकेर और दंतेवाड़ा। तो कहीं ना कहीं बस्तर से अलग होकर के दोस्तों कौन कौन सा आया, कांकेर और दंतेवाड़ा आया। और दोस्तों पूरी तरीके से अगर रायपुर से अलग होकर के धमतरी और महासमुंद आया उन्नीस सौ अंठानवे में ही। और बाकी दोस्तों जो है जांजगीर चांपा, कोरबा और ये कवर्धा जो है दोस्तों ये बिलासपुर संभाग और राज सॉरी बिलासपुर जिले और राजनांदगांव जिले को मिलाकर के बनाया गया। और कोरिया जो है सरगुजा से अलग होकर के और जसपुर भी जो है अलग होकर के बनाया गया। अब उस समय दोस्तों उन्नीस सौ अंठानवे में सोलह जिले अस्तित्व में आ चुके थे और इन्हीं के दौरान जब सोलह जिलों के साथ जो है मध्य प्रदेश से अलग हो गया छत्तीसगढ़, ठीक है। तो दोस्तों पीछे में बैकग्राउंड में आपको कुछ साउंड्स आपको सुनाई देने दिना सुनाई दे रहा होगा, चूँकि अभी नवरात्रि का पर्व चल रहा है तो आ, साइड में मंदिर है तो वो जगराता जो है वो चल रहा है, तो कहीं ना कहीं आप उस चीज़ को इग्नोर कर सकते हैं साउंड के लिए, ठीक है। तो देखिए जैसे यहाँ तक कंप्लीट हो गया, सोलह जिला बन चुका था, उसके बाद जो है अस्तित्व में आया दो नए ज़िले। तो दो नए ज़िले कौन सा था दोस्तों, वो था नारायणपुर और बीजापुर। चूँकि दोस्तों अठारह जिलों के साथ दो हज़ार सात में अस्तित्व में आया नारायणपुर और बीजापुर, और साथ ही साथ कुछ नाम को भी इसमें परिवर्तित कर दिया गया, जैसे नीचे का जो दंतेवाड़ा का जो क्षेत्र था, ठीक है, उसको क्या कर दिया गया, दक्षिण बस्तर दंतेवाड़ा के नाम से जाना गया, ठीक है। उसके बाद दोस्तों फिर से समय बीतता गया और आया 2012, तो उसमें 2012 में भी बहुत सारे नए जिले जो है उसका निर्माण हुआ, जिसमें बलरामपुर, सूरजपुर, मुंगेली, बेमेतरा, बालोद, बलौदाबाजार, गरियाबंद और सुकमा जिला जो है अस्तित्व में आया था। तो आपको पता है सूरजपुर और बलरामपुर जो है सरगुजा जिले से अलग होकर के बना, मुंगेली जो है बिलासपुर से अलग होकर के बना, दुर्ग से अलग होकर के बेमेतरा और बालोद बना, और बलौदा बाजार जो है दोस्तों रायपुर से अलग होकर के बना, और गरियाबंद भी अलग होकर के बना किससे, रायपुर जिले से। और बात करें दंतेवाड़ा से, तो दंतेवाड़ा से अलग होकर के सुकमा बना। तो इस तरीके से अस्तित्व में आया ये सभी जिले। तो अभी वर्तमान में अगर मैं बात करूं इसके पश्चात जो है गोरेला पेंड्रा मरवाही, तो आप सोच रहे होंगे गोरेला पेंड्रा मरवाही को कैसे भूल रहे हैं सर, तो इसके बारे में आपको मैं आगे चल के बता देता हूँ। देखिए गोरेला पेंड्रा मरवाही है दस फरवरी दो हज़ार बीस को अस्तित्व में आया और ये जो है जिले का अट्ठाईसवें नंबर का जिला अस्तित्व में आया और इसकी घोषणा जो है पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ उन्नीस में मेन घोषणा हुई थी। और जिला गोरेला पेंड्रा मरवाही छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश की सीमा को स्थित है। इसे जिला बनाने का जो राजपत्र में प्रकाशन है वो तीन जुलाई उन्नीस सौ को किया गया था। ठीक है, तो यहाँ तक देख लेते हैं अभी वर्तमान में कितने ज़िले हैं, कितने संभाग हैं। तो 1956 में तीन संभाग के साथ छः ज़िले अस्तित्व में आए थे और 2000 के साथ दोस्तों जो है सन 2000 में तीन संभाग के साथ 16 ज़िले अस्तित्व में आए थे और 2007 में तीन संभाग ही थे, कोई परिवर्तन नहीं हुआ था, लेकिन जिलों की संख्या 18 हो गई। दो नए ज़िले बने थे, बीजापुर और नारायणपुर, आपको पता होगा। और उसके बाद दोस्तों 2012 में चार संभाग हो चुके थे और जिलों की संख्या 27 हो चुकी थी। 2013 में दोस्तों पाँच संभाग हो चुके थे और 27 जिलों की संख्या हो चुकी थी। सिर्फ इसमें 2013 में एक नया संभाग बना था। उसके बाद दोस्तों 2020 में पाँच नए संभाग हो, सॉरी संभाग की संख्या पाँच ही थे, लेकिन जिलों की संख्या क्या हो गई, एक बढ़ गई। एक कौन बढ़ा था, गोरेला पेंड्रा मरवाही। और जो है दोस्तों अब चार नए ज़िले बन चुके हैं। तो ये थी दोस्तों जानकारी, कहीं ना कहीं ये जानकारी आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल रहा होगा। अगर चाहे तो आप इसका स्क्रीनशॉट ज़रूर ले लीजिए, ठीक है। और जो चीज़ समझ नहीं आ रहा, अगर कोई जानकारी मैंने गलत बताया है तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछ लीजिएगा, ठीक है। और जो स्टूडेंट नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आता है ज़रूर ऑन कर लीजिएगा, क्योंकि इसी तरीके का ज्ञानवर्धक वीडियो आपके लिए मैं लगातार लाता रहूँगा। तो चलिए मिलते हैं नए वीडियो में नए जानकारी के साथ। तो मुझे दीजिए इजाज़त, take care, all the best, जय हिंद।